हेलो व्यूवर्स, स्वागत है आपका let's learn English के Day 46 के वीडियो में। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि अगर हमें टेलीफोन से किसी ऑफिस या किसी स्कूल के ऑफिस में या किसी सरकारी दफ्तर में या किसी प्राइवेट दफ्तर में बात करनी हो तो किस तरीके से हम English की कम्युनिकेशन कर सकते हैं। अब सबसे पहले देखेंगे, पहला वाक्य है hello is it two four three four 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 five four. यानी सबसे पहले आप नंबर मिलाकर ये पूछेंगे कि क्या ये यही नंबर है। तो आगे अगर आपका नंबर सही होगा तो आपका जवाब आएगा यस। तो आप पूछेंगे is it S M company, क्या ये एस एम कंपनी है? तो अगर आपका जवाब होगा सही, अगर आपने सही बताया होगा तो यस का जवाब आ जाएगा। Is it mister Shah's residence, अगर आप किसी के घर में बात कर रहे हैं तो आप पूछेंगे क्या ये मिस्टर शाह का रेजिडेंस है, उनका निवास स्थान है। Can I speak to mister Suresh please, क्या मैं मिस्टर सुरेश से बात कर सकता हूँ please. Could I speak to mister Sam please, क्या मैं मिस्टर सैम से बात कर सकता हूँ। Can I speak to Suresh, क्या मैं सुरेश से बात कर सकता हूँ। Please connect me to extension two four three four, please मुझे एक्सटेंशन टू फोर थ्री फोर से कनेक्ट कर दीजिए। यहाँ कनेक्ट मी की जगह पुट मी ऑन भी हम बोल सकते हैं। Please put me on to extension two four three four, ठीक है। प्लीज़ हम ऐड कर सकते हैं, ना चाहें तो ना करें, करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। May I know who speaking, क्या मैं जान सकता हूँ कौन बोल रहा है। और अगर आपने ये पूछना है कि कौन कॉल कर रहा है तो आप बोलेंगे may I know who is calling. I am Mehul calling from Miraj Graphics. आगे सामने बोलने वाला आपसे ये बोल सकता है कि भाई मैं ये बोल रहा हूँ यहाँ से, तो यहाँ पे मैंने बोला है I am Mehul, मैं मेहुल बोल रहा हूँ मिराज ग्राफिक्स से। Can I speak to your manager please, क्या मैं आपके मैनेजर से बात कर सकता हूँ प्लीज़। तो अगर आपका मैनेजर ही बोल रहा होगा तो बोलेगा यस स्पीकिंग। अगर यहाँ किसी और को आपने पूछा है can I talk to mister Suresh please, तो वो अगर वो सुरेश ही बोल रहा होगा तो बोलेगा यस स्पीकिंग। तो देखा आपने कितनी आसानी से आप किसी स्कूल के ऑफिस या नॉर्मल किसी प्राइवेट किसी कंपनी के ऑफिस में बात करनी हो, किसी सरकारी दफ्तर में बात करनी हो तो कितनी आसानी से आप बात कर सकते हैं। अंत में मैं आपसे यही कहूँगी कि please like, share and subscribe करें। Thank you.